Welcome to GK GS with Manish sir. आज 5 October 2022 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण Current Affairs होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, विश्व अंतरिक्ष सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 4 से 10 October तक। ठीक है, थीम था इस बार का स्पेस एंड सस्टेनेबिलिटी। अब इस महीने में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए? तो अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस मनाया गया 1 October को, विश्व शाकाहारी दिवस 1 October, अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस 1 October, विश्व कृषि पशु दिवस 2 October, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस 2 October, विश्व पर्यावास दिवस 3 October और यह सोमवार के को मनाया जाता है, यानी कि October के प्रथम सोमवार को यह मनाया जाता है। विश्व अंतरिक्ष सप्ताह दिवस 4 से 10 October. अच्छा, कॉफी के बारे में मैंने बताया था कि कॉफी संस्थान कहाँ पर है, केंद्रीय कॉफी संस्थान जो है अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, केंद्रीय चाय अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है और केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है। तो ये तीनों का जवाब देना आपको है कमेंट बॉक्स में कि ये तीनों कहाँ पर है। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने Singapore Formula One Grand Prix 2022 जीता है? तो यह जीता है सर्जियो पेरेज ने। किसने जीता? तो सर्जियो पेरेज ने जीता और यह रेड बुल के ड्राइवर हैं। अब इस साल जो भी ग्रैंड प्रिक्स हुए हैं 2022 में उसको देखते हैं वह किसने जीता है। तो इमालिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स 2022 मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता, यह नीदरलैंड के हैं। Saudi Arab Grand Prix, Azerbaijan Grand Prix, Canadian Grand Prix, Azerbaijan Grand Prix, Miami Grand Prix, French Grand Prix, Hungarian Grand Prix किसने जीता? तो यह जीता मैक्स वर्स्टप्पन ने, जो नीदरलैंड के हैं। ठीक है, फिर से बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता और डच ग्रैंड प्रिक्स भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। Monaco Grand Prix Sergio Perez ने जीता जो मैक्सिको के हैं और ऑस्ट्रेलियाई grand prix, Bahrain grand prix और ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स जीता चार्ल्स लेक्लर ने जो मोनाको के हैं। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में जीते जी इलाहाबाद ऑफ सॉरी हाल ही में जीते जी इलाहाबाद को वैली ऑफ वर्ल्ड पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, यह किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह लिखा गया है ममता कालिया के द्वारा। किसके द्वारा लिखा गया है? तो ममता कालिया के द्वारा लिखा गया है। अब इस साल और भी बहुत सारे महत्वपूर्ण पुस्तक आए हैं, उसको भी देखते हैं एक बार। तो गांधी के हत्यारे the making of Nathuram Godse and his ideas के लेखक है धीरेन्द्र झा, यह एक पत्रकार हैं। ममता बिहाइंड 2021 नामक पुस्तक के लेखक है Jayant Ghoshal. The legend of Birsa Munda के लेखक है तुहीन ए सिन्हा और अंकिता वर्मा।
द एंजल्स ऑफ कैलाश पुस्तक के लेखक हैं सुबीरा प्रसाद। ऑपरेशन खात्मा के लेखक हैं आर सी गंजू और Ashwin Bhatnagar. A little boy of India के लेखक हैं रस्किन बॉन्ड। ठीक है, द अम्ब्रेला के लेखक भी रस्किन बॉन्ड है। एंग्री रिवर के लेखक भी रस्किन बॉन्ड है। ठीक है, the dollar of ten trillion dream पुस्तक के लेखक है सुभाष गर्ग। फियरलेस गवर्नेंस के लेखक हैं Kiran Bedi. A history of Sriniketan के लेखक हैं Uma Das Gupta. The great tech games पुस्तक के लेखक है अरुंधति सूरी। बैचलर डैड के लेखक है Tushar Kapoor. A nation to protect के लेखक है प्रियम गांधी मोदी। उड़ान एक मजदूर बच्चे की पुस्तक के लेखक है Mithilesh Tiwari. The speed of sorry the the speed of cricket India के लेखक हैं स्टीव शॉ। किसके? तो the speed of cricket India के लेखक हैं Steve Shaw. How to earth God its beauty के लेखक हैं Sudha Murty. Tomb of sand रेत की समाधि के लेखक हैं Geetanjali Shree. In the shadow of legend पुस्तक के लेखक हैं दिलीप कुमार और फैसल फारूकी। ठीक है, the journey of nation 75 years Indian economy के लेखक हैं संजय बारू और the sad in the shadow of legend के लेखक हैं दिलीप कुमार। ठीक है, अष्टांग योग के लेखक हैं सोनू फोगट। रजनी के मंत्र life lesson from India most loved superstar नामक पुस्तक के लेखक हैं पीसी बाला सुब्रमण्यम। Will power के लेखक हैं सोजेड मनीर मरीन। महाकुंभ स्पिरिचुअल जर्नी पुस्तक के लेखक हैं जीवेश नंदन। मुस्कुराते चंद लम्हे और कुछ खामोशियां पुस्तक के लेखक हैं जीवेश नंदन। कौन है? इस दोनों पुस्तक के लेखक हैं जीवेश नंदन। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में किस मंत्रालय ने फिट इंडिया फ्रीडम रन 3.0 का शुभारंभ किया है? तो यह किया गया है केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर के द्वारा। किसके द्वारा किया गया? तो केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर के द्वारा। अच्छा, पर्यावरण मंत्री कौन है और शिक्षा मंत्री कौन है, इसका जवाब देना आपको कमेंट बॉक्स में। ठीक है, देखो अब यह शुरू किया गया है तो इसकी शुरुआत कहाँ हुई है? तो इसकी शुरुआत गांधी जी की जयंती के अवसर पर मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में किया गया है। मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम को नेशनल स्टेडियम भी बोलते हैं और यह है कहाँ पर? तो दिल्ली में है। ठीक है, देखो मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम दिल्ली में है और नेशनल स्टेडियम जो है वो मुंबई में है।
केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने इसका शुभारंभ किया है। देखो, भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक कौन है? तो श्री संदीप प्रधान भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक हैं। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने युवा एवं उभरते लेखकों को देश में पढ़ने, लिखने एवं एवं पुस्तक संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए युवा 2.0 योजना की शुरुआत की है? तो यह किया गया है केंद्र सरकार के द्वारा। किसके द्वारा किया गया है? केंद्र सरकार के द्वारा युवा 2.0 शुरू किया गया है। अच्छा, आपको बताना कमेंट बॉक्स में कि बाल विकास मंत्रालय अभी किनके पास है, यानी कि बाल विकास मंत्री कौन है, महिला और बाल विकास मंत्री कौन है। ठीक है, देखो, यह योजना 30 वर्ष से कम आयु के युवा एवं नवोदित लेखकों के लिए एक परामर्श कार्यक्रम है। इसका उद्देश्य पूरे भारत में पढ़ने और लिखने की संस्कृति को बढ़ावा देना और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारतीय लेखन को प्रदर्शन करना है। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे हाल ही में किस देश ने एफ आई बी ए महिला बास्केटबॉल विश्व कप जीता है? तो यह जीता है अमेरिका ने। किसने जीता है? तो अमेरिका ने जीता है। अब देखो, इसका आयोजन कहाँ हुआ? तो इसका आयोजन हुआ सिडनी सुपर डोम ऑस्ट्रेलिया में इसका आयोजन हुआ। अब देखो, इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो मीज स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है और इसकी स्थापना हुई 18 जून 1932 को और इसके प्रेसिडेंट है हिमैन नेगी। कौन है? हिमैन नियांग इसके चेयरमैन है। ठीक है, अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किसे भौतिक का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई है? तो यह दिया गया है एलन एस्पेक्ट को, जॉन एफ क्लॉसर को और एंटेनो जिलिगन को दिया गया है, यानी कि उपयुक्त सभी। किसको दिया गया है? तो एलन एक्सपेक्ट को दिया गया है, जॉन एफ कॉर्लस को दिया गया है और एंटेन जिलिगर को दिया गया है, यानी कि तीनों को संयुक्त रूप से दिया गया है नोबेल पुरस्कार। मैंने पिछले क्लास में ही बताया था नोबेल के बारे में। ठीक है, देखो, एलन एक्सपेक्ट फ्रांस के हैं, जॉन एफ क्लासर अमेरिका के हैं, एंटेनो जिलिगर जो है वो ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिक को संयुक्त रूप से क्वांटम सूचना के आधार पर नई तकनीकी का रास्ता साफ करने के योगदान के लिए दिया गया। स्वीडन के स्वाते पैम्बो को मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। ठीक है, अब इन्होंने क्या किया? तो इन्हें इनका योगदान था विलुप्त होमिनिन और मानव विकास की अनुवांशिकी से जुड़ी खोज के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। नोबेल पुरस्कार की शुरुआत 1901 में की गई। कब की गई? तो नोबेल पुरस्कार की शुरुआत 1901 में की गई। इस पुरस्कार की स्थापना स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा की गई थी। स्वीडन के लोगों को अठारह सौ छियानवे में इसकी मृत्यु के बाद इस पुरस्कार के बारे में पता चला। यह पुरस्कार छह क्षेत्रों में दिया जाता है। अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट की खोज की थी। रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में साहित्य के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया गया था। सी वी रमन को भौतिक के क्षेत्र में 1930 में यह पुरस्कार दिया गया और हरगोविंद खुराना को चिकित्सा के क्षेत्र में उन्नीस सौ अड़सठ में यह पुरस्कार दिया गया। मदर टेरेसा को शांति के क्षेत्र में 1979 में यह पुरस्कार दिया गया। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को भौतिक के क्षेत्र में 1983 में यह पुरस्कार दिया गया। अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उन्नीस सौ अंठानवे में यह पुरस्कार दिया गया। ठीक है, पीसी सॉरी वी एस नायपॉल को साहित्य के क्षेत्र में 2001 में यह पुरस्कार दिया गया। वेंकट रमन रामकृष्णन को रसायन विज्ञान के क्षेत्र में 2009 में यह पुरस्कार दिया गया और कैलाश सत्यार्थी को 2014 में शांति के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया गया। ठीक है, अभिजीत विनायक बनर्जी को 2019 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया गया। ठीक है, चलो अगला प्रश्न आपका है, 2022 के राष्ट्रीय खेलों में महिलाओं की तिरपन किलोग्राम कुश्ती में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो यह जीता है अमित पंघाल ने, सॉरी अंतिम पंघाल ने यह जीती है। ठीक है, अब अगला प्रश्न आपका है, अच्छा बताना आपको है कि ये जो राष्ट्रीय खेल वाला जो आयोजन हो रहा है, छत्तीसवां वाला हो रहा है, ये हो कहाँ पे रहा है? इसका जवाब देना आपको कमेंट बॉक्स में कहाँ पे हो रहा है। ठीक है, अगला प्रश्न आपका है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही का चयन करना आपको है। तो देखो, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में सर्विसेज ने बत्तीस स्वर्ण, अठारह रजत और अठारह कांस्य पदक के सहित अड़सठ पदकों के साथ शीर्ष स्थान हासिल किया। इसके बाद हरियाणा ने तेईस स्वर्ण, बीस रजत और पंद्रह कांस्य पदक सहित अंठावन पदकों के साथ दूसरा स्थान हासिल किया। पहला सही है आपका। ठीक है, यानी कि छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में सर्विसेज ने बत्तीस स्वर्ण, अठारह रजत और अठारह कांस्य पदक के साथ अड़सठ पदकों के साथ शीर्ष स्थान पर आया और इसके बाद हरियाणा को कुल अट्ठावन पदक मिले, जिसमें बत्तीस स्वर्ण, बीस रजत और पंद्रह कांस्य पदक थे।
ठीक है, दूसरा आपका है महाराष्ट्र ने सात पदकों के साथ तीसरे स्थान पर है, जिसे चौदह स्वर्ण, पंद्रह रजत और इकतीस कांस्य पदक जीते दिए गए, यह भी सही है आपका। और तीसरा आपका है महिलाओं की 35 किलोग्राम की रेस वॉक में उत्तराखंड प्रथम स्थान हासिल की, यह भी सही है। अर्थात एक, दो और तीन तीनों सत्य है इसका। ठीक है, अब देखो इससे और जुड़े से जुड़े से कौन कौन से प्रश्न आ सकते हैं आपके एग्जाम में। तो महाराष्ट्र की महिलाओं ने खो खो स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। उत्तर प्रदेश के राम बाबू ने पुरुषों की 35 किलोमीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीता। महिलाओं की राइफल शूटिंग में इलावेनिली वालारिवन ने स्वर्ण पदक जीता। मीराबाई चानू ने छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में उनचास किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। इससे पहले मीराबाई चानू 30 जुलाई 2020 को बर्मिंघम में भारत का पहला स्वर्ण पदक जीता था। हरियाणा की अनीस ने निशानेबाजी में स्वर्ण पदक जीता। पुरुषों की 1500 मीटर दौड़ में परवेज खान ने स्वर्ण पदक जीता। और यह हो, हुआ कहाँ पे, तो जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में। ठीक है, कमेंट बॉक्स में प्रीति रानी है जो डेली जवाब देती है, उसका जवाब काफ़ी अच्छा होता है। ठीक है, इसी तरह से आप लोग भी जवाब दिया करो। मैं पर डे एक बच्चे का नाम लूंगा जिसका जवाब अच्छा होगा और वह जो डेली जवाब देंगे। ठीक है, अब अगला प्रश्न आपका है, गेल लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक कौन बने हैं? तो यह बने हैं संदीप कुमार गुप्ता। कल भी मैंने बताया था दो चेयरमैन, जैसे कि आईटीबीपी के कौन बने हैं। ठीक है, तो देखते हैं नए चेयरमैन कौन कौन है। जैसे कि सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के महानिदेशक है पंकज कुमार सिंह, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के महानिदेशक हैं अनीश दयाल सिंह। ठीक है, भारत तिब्बत सीमा पुलिस के महानिदेशक हैं सुजय लाल थाउसेन, राष्ट्रीय क्रेडिट कोर के महानिदेशक हैं गुरवीर पाल सिंह, आरपीएफएस के महानिदेशक हैं संजय चंद्रा, भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक हैं बीएस पठानिया। कौन है? तो बीएस पठानिया। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ हैं बीके त्रिपाठी। तेल और प्राकृतिक गैस निगम की पहली महिला प्रमुख बनी है अलका मित्तल। सीबीएसई के नए प्रमुख बने हैं निधि छिब्बर। एयर इंडिया के हैं N Chandrashekhar. Oil India limited के एमडी एंड चेयरमैन बने हैं रंजीत रथ। गेल के चेयरमैन बने हैं कौन? संदीप कुमार गुप्ता बने हैं गेल के चेयरमैन। सेबी के कौन बने हैं? तो प्रमोद राव बने हैं। दिल्ली के नए पुलिस कमिश्नर कौन बने हैं? संजय अरोरा। पीएमओ अर्थात प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के निदेशक कौन बने हैं? श्वेता सिंह बनी है। इंदरमीत गिल विश्व बैंक के नए मुख्य अर्थशास्त्री बने हैं। कौन बने हैं? तो इंदरमीत गिल जो बने हैं वो वर्ल्ड बैंक के नए मुख्य अर्थशास्त्री बनी हैं। ठीक है, पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू पुलिस अधीक्षक कौन बनी है? तो मनीषा रोपेटा बनी है। कौन बनी है? तो मनीषा रोपेटा बनी है। अब अगला प्रश्न आपका है, विश्व पशु दिवस कब मनाया जाता है? तो यह दिवस मनाया जाता है 4 अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व पशु दिवस। देखो, अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस 1 अक्टूबर, विश्व शाकाहारी दिवस 1 अक्टूबर, अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस 1 अक्टूबर, विश्व कृषि पशु दिवस 2 अक्टूबर, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर, विश्व पर्यावास दिवस 3 अक्टूबर, विश्व अंतरिक्ष सप्ताह दिवस 4 से 10 अक्टूबर तक मनाया जाएगा। ठीक है, तो ये था आज का आपका Current Affairs. मैंने कल आपसे एक प्रश्न पूछा था, हाल ही में किसने ड्रग्स नेटवर्क को खत्म करने के लिए गरुड़ ऑपरेशन शुरू किया है? तो यह शुरू किया गया था सीबीआई के द्वारा। किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो सीबीआई के द्वारा शुरू किया गया था। अब देखो, सीबीआई तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में ही, और इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ को, और इसके डायरेक्टर जनरल हैं सुबोध कुमार जायसवाल। अब इंटेलिजेंस ब्यूरो के का मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में है। स्थापना हुई 1887 में और डीजी हैं तपन देखा। ठीक है, अब देखो, research and analysis wing raw, raw का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। इसकी स्थापना हुई 21 सितंबर 1968 को और इसके डीजी हैं सामंत गोयल, अर्थात डायरेक्टर जनरल कौन है? तो सामंत गोयल है। आज का आपका प्रश्न है, आईटीबीपी के महानिदेशक कौन बने हैं और आईटीबीपी की स्थापना कब हुई तथा इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।